हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक ऐसा STOCK लेके आया हूं जो आप लोगों को लॉन्ग टर्म में बहुत शानदार परफॉर्मेंस देने वाला है। क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर आप उसका ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे ना तो आप लोगों की आंखें बाहर आ जाएगी। देन उसी के साथ साथ अगर आप दोस्तों उसके क्वार्टर फोर्थ के नंबर देखेंगे ना, बहुत ही शानदार देखने को मिल रहे हैं। और देन उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे उस कंपनी का परफॉर्मेंस उसके सेक्टर में, तो वो दिग्गज दूसरी नंबर कंपनी है दोस्तों उसके सेक्टर में, ठीक है। तो यही बेहतरीन STOCK है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों मैं यही बोलूँगा, अगर आप लोगों ने Profit Guru चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए। देन उसी के साथ साथ दोस्तों हमारा सेकेंड जो चैनल है दोस्तों Profit Guru की क्लासेस, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर जाके सब्सक्राइब करिए दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोगों को हर सैटरडे संडे के बीच में दोस्तों आप लोगों को Swing trade का STOCK मिलेगा। देन उसी के साथ साथ टेक्निकल, फंडामेंटल, एल्गोरिथम ट्रेडिंग के वीडियो भी मिलेंगे और वो अपॉर्चुनिटी आप मिस मत करिएगा दोस्तों, ठीक है। तो जाइए और फटाफट से यहाँ पर सब्सक्राइब करिए और उन वीडियो के माध्यम से ट्रेडिंग करना सीखिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले उस STOCK के हमारे परफॉर्मेंस के बारे में फंडामेंटल। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आप लोगों को एनएसई, बीएसई दोनों ही एक्सचेंज पे कंपनी लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। कंपनी का मार्केट कैप अगर आप देखेंगे तो एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ तिरासी करोड़ का देखने को मिल रहा है, बहुत ही शानदार। पी अर्निंग रेशियो की अगर मैं बात करता हूं तो दोस्तों सिक्सटी, सिक्सटी पॉइंट फाइव का है, ये भी शानदार है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ थर्टी टू परसेंट का देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो thirty sorry twenty three point nine percent का देखने को मिल रहा है, ठीक है। बुक वैल्यू अगर देखें दोस्तों तो 350 का है। करेंट मार्केट प्राइस बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो, और साथ में फेस वैल्यू आप देख सकते हो कितने शानदार देखने को मिल रहा है। मतलब आप लोगों ने देखा कि जो भी फाइनेंशियल कंडीशन इस शुरू से ही आपको एक तगड़ी देखने को मिलेगी इस कंपनी के अंदर। देन उसी के साथ साथ अगर देखें तो कंपनी जिस प्रकार से उसके सेक्टर में दोस्तों एक लीडिंग पोजीशन बना के बैठी है, वो हमारे लिए काफ़ी अच्छा मौका है। क्योंकि दोस्तों अगर इसी प्रकार से हमने उसमें इन्वेस्टमेंट किया और वो इसी प्रकार से पोजीशन बना के बैठे रही तो दोस्तों हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देके जाने वाली। क्यों? क्योंकि अभी तक का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे बहुत तगड़ा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो company is almost debt free, मतलब कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं है, कंपनी कर्जा मुक्त है। कंपनी को लॉस होगा तो उसके जेब से होगा, प्रॉफिट होगा तो उसके जेब में जाएगा। तो हमारे लिए ये बहुत अच्छी बात है। देन उसी के बाद कंपनी का बोलना है company is expected to give good quarter, मतलब कंपनी एक्सपेक्टेड कर रही है कि मेरा जो आने वाला क्वार्टर है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। कंपनी का डिविडेंड का जो पे आउट है वो आप देख सकते हो उनतीस दशमलव सड़सठ परसेंट का रहता है। कंपनी का मीडियन सेल्स ग्रोथ जो है वो दस दोस्तों लास्ट दस साल में करीबन अठारह दशमलव छः परसेंट बढ़ के आ रहा है। मतलब आप अगर पॉजिटिव क्वालिटी देखेंगे तो कंपनी के अंदर भर भर के, नेगेटिव क्वालिटी में खाली एक ही है कि STOCK उसकी बुक वैल्यू के प्राइस से करीबन तेरह टाइम ऊपर ट्रेडिंग कर रहा है। तो ये कुछ नेगेटिव और ये पॉलिटी सॉरी पॉजिटिव न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है।
देन उसी के साथ साथ आप देख सकते हो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप यहाँ वीडियो के माध्यम से ही देख लेते हैं दोस्तों तो आप लोगों को फंडामेंटल कंडीशन जानने की जरूरत ही नहीं, क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर आप लोगों को पूरी चीज़ें बता देते हैं इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप देखेंगे तो देखिए जून 2018 में कंपनी ने कितनी सेल्स की थी, नौ सौ पंचानवे करोड़ की, ठीक है। सितंबर में देखिए ये कहाँ पहुंच गई, डायरेक्टली दोस्तों तीन महीने के अंदर अंदर ये 1324 करोड़ पे पहुंच गई। दिसंबर में 1326 करोड़ पे, मार्च में एक थोड़ी सी नीचे आ जाती है, जून 2019 में फिर नीचे आ जाती है, लेकिन सितंबर में एक बार फिर से बड़ी सी जंप लगाती है। आप देखिए 1446 करोड़ दिसंबर 2019 में, सॉरी सितंबर 2019 में, दिसंबर में फिर नीचे आ जाती है, मार्च में फिर थोड़ी सी नीचे आ जाती है, फिर जून 2020 जो लॉकडाउन वाला पीरियड था जब तो दोस्तों बहुत खतरनाक कंपनी की सेल्स होती है। क्यों? क्योंकि जब तो इनकी लॉटरी लग जाती है। अगर आप देखेंगे 1730 करोड़ की सेल्स, देन उसी के बाद अगर देखेंगे तो लास्ट के चार जो चारों क्वार्टर आपको देखने को मिल रहा है, जून, सितंबर, दिसंबर, मार्च, बहुत ही शानदार तरीके से दोस्तों परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है कंपनी का। मतलब कंपनी ने अपना बिजनेस मॉडल बहुत तेज़ी से सुधारा है दोस्तों कोरोना पेंडेमिक के बाद। उसी के साथ साथ कंपनी का प्रॉफिट देखेंगे सिंगल क्वार्टर में क्या क्या रहा है, दो सौ अड़सठ करोड़ का, 404 करोड़ का, तीन सौ उन्यासी करोड़ का, दो सौ बानवे करोड़ का, दो सौ सत्तर बहत्तर करोड़ का, यहाँ पर देखते जाइए, ठीक है। अगर लास्ट के चार क्वार्टर्स की मैं बात करता हूँ तो क्या प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, चार सौ उनचास, पाँच सौ बीस, चार सौ इकहत्तर, पाँच सौ दो करोड़, ये देख सकते हो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस कंपनी का क्वार्टर टू क्वार्टर देखने को मिल रहा है। देन उसी के साथ अगर मैं ईयर टू ईयर कंपेयर करता हूँ प्रॉफिट एंड लॉस में, तो मार्च 2010 से हम मार्च 2021 को कंपेयर करेंगे। मार्च 2010 में कंपनी ने नौ सौ बयालीस करोड़ की सेल्स की थी। यहाँ पर देखिए कंपनी की सेल्स ग्रोथ दोस्तों हर साल इंक्रीज होते जा रही है। मार्च 2018 में कम हुई थी, बाकी दोस्तों 10 से लेकर 17 तक कंपनी की सेल्स ग्रोथ यहाँ पर बढ़ती जा रही थी। देन उसी के साथ साथ मार्च 19 बहुत शानदार रिजल्ट, 20 वो भी शानदार सेल्स ग्रोथ, और 21 उससे भी ज़्यादा सेल्स ग्रोथ। तो आप देख सकते हो कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा देखने को मिला है। इसी के साथ साथ प्रॉफिट पे अगर आप नज़र डालोगे तो कंपनी का प्रॉफिट मार्च 2010 में 340, 429, 533, 602, 773 करोड़ का। फिर देखिए आप कितना शानदार, बस ये यहाँ पर कंपनी की जहाँ पर सेल्स ग्रोथ कम हुई थी वहाँ पर प्रॉफिट कम हुआ था। देन उसके बाद अगर लास्ट के तीन साल को अगर आप देखेंगे, कंपैरिजन करेंगे तो तीनों साल में बहुत शानदार मोमेंटम हमें देखने को मिला है। तो जिसके लिए दोस्तों आप इस स्टॉक को हम इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करके चल सकते हैं। आप देखिएगा कंपनी का अगर हम देखते हैं शेयर होल्डर पैटर्न, तो शेयर होल्डर पैटर्न में अगर आप देखेंगे लास्ट लास्ट क्वार्टर की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, प्रमोटर्स, तो देखिए लास्ट क्वार्टर से लेके अभी तक प्रमोटर्स काफ़ी अच्छा स्टेक लेके बैठे। अगर मैं बात करता हूँ मार्च 2020 से लेके मार्च 2000, मतलब पूरे साल भर प्रमोटर्स ने अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे रहे। एफआईआई की अगर मैं बात करता हूँ फॉरेन इन्वेस्टर, दिसंबर क्वार्टर में इन्होंने साढ़े बीस परसेंट तक का स्टेक लिया था, वो कम करके उन्नीस दशमलव सत्तासी परसेंट का कर लिया है। डीआईआई की बात करता हूँ, उन्होंने भी लास्ट क्वार्टर से करंट के क्वार्टर में थोड़ा सा अपना स्टेक कम किया है, मात्र इतना ही स्टेक मार्केट में फ्री है। आप देख सकते हो एफआईआई भी काफ़ी अच्छी तरीके से फोकस करता है, डीआईआई भी काफ़ी अच्छी तरीके से फोकस करता है, क्योंकि दोस्तों कंपनी का जो बिजनेस है ना, देश में नहीं दोस्तों विदेश में भी काफ़ी अच्छी तरीके से चलता है, जिसके लिए कंपनी मार्केट में बहुत शानदार रेवेन्यू जनरेट करती है। ठीक है, तो चलिए कंपनी का परफॉर्मेंस भी देखते हैं, मार्केट में क्या देखने को मिल रहा है आज की कंडीशन में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है दोस्तों, आज की डेट में करीबन हमें डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली। पैंतालीस सौ बहत्तर रुपये बीस पैसे पे स्टॉक क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था पैंतालीस सौ उन्नीस रुपये पैंसठ पैसे, बड़ा सा गैप अप ओपनिंग लेता है पैंतीस पैंतालीस सौ चौंतीस रुपये, हाई लगाता है पैंतालीस सौ तिरासी, वही स्टॉक का हाई और स्टॉक का बावन बिक का हाई बन जाता है और ऑल टाइम का हाई बन जाता है। और लो अगर देखेंगे तो पैंतालीस सौ सत्रह रुपये का देखा जाए तो बहुत ही शानदार मूवमेंट हमें देखने को मिला स्टॉक में। देन उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे trade volume number of share चार लाख उन्नीस हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम, यहाँ पर वॉल्यूम बहुत कम आता है दोस्तों, तो जिसके लिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ अगर आप लोगों ने फोकस कर लिया तो आप लोगों को पोजीशन मिलेगी और स्टॉक में वन साइडेड मूवमेंट हमें देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम कम आने का कारण यही रहता है। अब देखिए बावन बिक का हाई देखिए, डेट देखिए, बावन बिक का लो देखिए और डेट देखिए, साथ में पीछे जो साल है ना वो भी देखिए। अब आप बताइए कितना शानदार रिटर्न दे दिया स्टॉक ने साल भर में। देन उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ डिलीवरी पैटर्न, यहाँ पर देखिए एक बार जो ट्रेडिंग करने आता है ट्रेडर्स ना, वो यहाँ पर सोचता है डिलीवरी लेके जाऊँ या ना, फिर भी आधी क्वांटिटी के लेके जाता है। तो देखिए तैंतालीस दशमलव सत्ताईस परसेंट का क्या डिलीवरी पैटर्न, क्वांटिटी अगर आप देखेंगे एक लाख पैंतीस हज़ार देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे कंपनी इन्फॉर्मेशन, कंपनी इन्फॉर्मेशन की अगर मैं बात करता हूँ शेयर होल्डर मतलब यहाँ पर रिजल्ट तो आप लोगों ने देखा मार्च क्वार्टर दिसंबर क्वार्टर का कितना शानदार देखने को मिला। ठीक है, डिविडेंड का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो आप लोगों के सामने। ठीक है, शेयर होल्डर पैटर्न भी देखा, प्रमोटर्स के पास कितना स्टेक है, तो हम ये भी चेक कर सकते हैं क्या प्रमोटर्स ने स्टेक को प्लेज रखा। तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन मैंने अभी आप लोगों को दिखा के लाया हूँ। तो अब आप समझ गए होंगे कि कंपनी कितनी शानदार देखने को मिल रही है, क्योंकि कंपनी का अगर आप नाम देखें ना तो कंपनी का नाम है दोस्तों डिविस लैब लेबोरेटरी लिमिटेड। ये एक फार्मा दिग्गज कंपनी दोस्तों, जिसका मार्केट में अभी बहुत शानदार तरीके से बोलबाला देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों जिसके लिए डिविस लेबोरेटरी को आप अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर जगह दे सकते हो, जो आने वाले दिनों में आप लोगों को ये बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देके जाने वाली है। अगर यहाँ पर आप अनाउंसमेंट को भी देखेंगे तो देखिए द कंपनी अनाउंसमेंट, ठीक है, 29.3% year on year rise in the consolidated net profit, net profit पाँच सौ दो करोड़, ठीक है, for the quarter ended March. Net sales growth की अगर मैं बात करता हूं तो वो भी अट्ठाईस परसेंट बढ़ के आई थी ईयर ऑन ईयर, ठीक है, जो सत्रह सौ अट्ठासी करोड़ की रही थी फाइनेंशियल ईयर 2021 के फोर्थ क्वार्टर में, ठीक है। The company report forex gain three crore during the quarter under review, मतलब दोस्तों फोरेक्स से वहाँ पर इतना रेवेन्यू जनरेट किया था। आप देख सकते हो डिविस लैब लेबोरेटरी का जो परफॉर्मेंस है मार्केट में वो बहुत तगड़ा देखने को मिल रहा है। तो मैं उसी के साथ बोल रहा हूँ दोस्तों आप लोगों को कि आप कंपनी का जो परफॉर्मेंस है ना मार्केट में थोड़ा चेक करके चलिए, आप लोगों को वन साइडेड मूवमेंट दिखेगा। देखिए लास्ट पाँच दिन में साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी है, ठीक है। लास्ट एक महीने की मैं बात करता हूँ लगभग आठ परसेंट की तेज़ी है। लास्ट छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो साढ़े सत्रह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी, आप देख के चलिए, ठीक है। लास्ट एक साल के परफॉर्मेंस की मैं बात करता हूँ 111 से 112 परसेंट की तेज़ी मान सकते हो। लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग 307 से 308 परसेंट की तेज़ी मान सकते हो। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे, जो मैंने आप लोगों को बोला था ना आप लोगों की आंखें बाहर आ जाएगी, तो ये देखिए कितना रिटर्न, पचास हज़ार सात सौ परसेंट का, कितना पचास हज़ार सात सौ परसेंट का रिटर्न दिया है स्टॉक ने। अब आप देखिए वन साइडेड मूवमेंट दिख रहा है कि नहीं आपको, कहीं से ऐसी बड़ी गिरावट नहीं, फिर उठता उठता ऐसा कुछ नहीं, वन साइडेड मूवमेंट धीरे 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 करके जा रहा है और पचास हज़ार सात सौ परसेंट का मोमेंटम करके खड़ा है। तो दोस्तों हम तो आगे भी स्टॉक से यही उम्मीद करें, कंपनी से यही उम्मीद कर रहे हैं कि इसके शेयर होल्डर को इसी प्रकार से रिटर्न मिले। जो नया ट्रेडर्स इसमें एंट्री लेना चाह रहा है उसके दिमाग में अगर चल रहा हो कि फार्मा कंपनी में मैं अभी इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो दोस्तों डेफिनेटली डिविस लैब में आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, जो आप लोगों को आने वाले दिनों में बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस देके जाने वाली है। तो ये था बेस्ट स्टॉक, आप देख सकते हो पचास हज़ार सात सौ परसेंट का रिटर्न दोस्तों कंपनी ने दिया। कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी 2003 से, ठीक है, और आज देख सकते हो वो कहाँ पर घूम रही है, ठीक है। तो ये बेस्ट स्टॉक था, बेस्ट अपडेट था, जो दोस्तों उसके सेक्टर में दूसरे नंबर पे है ये कंपनी, ठीक है। हो सकता है कि जिस प्रकार से परफॉर्मेंस कर रही हो वो उसके सेक्टर में दिग्गज कंपनी भी बन जाए, तो जिसके लिए इसको इग्नोर बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। तो ये बेस्ट अपडेट था आप लोगों के लिए। अगर ये बेस्ट अपडेट आप लोगों को पसंद आया तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।